हेलो दोस्तों, परफेक्ट एकेडमी में फिर से एक बार आपका स्वागत है। अब तक हमने देखा कि जो सीगेट और W के वन बाय वन जितने भी मेन्यू वाइज मैनुअल वाइज पूरा का पूरा हमने पढ़ा, देखा, प्रैक्टिकल करने की कोशिश भी की। अब हम दूसरा राउंड हमारा शुरू करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम जितने भी आईएमपी पॉइंट है उसको उसको बहुत बारीकी से जो पॉसिबल है वो हर एक कमांड को हम प्रैक्टिकल आज से टॉपिक बाय टॉपिक शुरू करेंगे। जो एक पूरा बड़ा वीडियो था उस पर हमारा खास इम्पोर्टेंस ये थी कि आपका बेस बन जाए, एक अच्छा वाला बेस आपका डेटा रिकवरी माइंड के लिए सेटअप हो जाए, ताकि वही ऑप्शन अब आगे भी आने वाले हैं। दो तीन बार आ, आ, उसे रिपीट होगा तो आपके भी दिमाग में बैठेगा और कुछ नई नई नोट्स उसमें ऐड होती जाएगी तो आपका माइंड एकदम स्ट्रोंग हो जाएगा और बहुत अच्छी तरह आप रिकवरी कर पाओगे। और हमारे तरफ से भी पूरा आपको सपोर्ट हमेशा रहेगा। ठीक है, तो आज हम आज से हम टॉपिक बाय टॉपिक जो हमारा दूसरा राउंड था, जो हमने कहा था अपने इंडेक्स में और अपने वीडियो में भी कि हम तीन राउंड में डेटा रिकवरी आपको सिखाएंगे, जिसका पहला राउंड अब तक DFL का ख़त्म हो चुका है, जिसमें जिसके अंदर हमने मैनुअल वाइज सारे के सारे ऑप्शंस हमने देखे और उसमें काफ़ी हमने नोट्स भी देखे कि कौन से कौन से आईएमपी है। अब वही उसी में से जो जो आईएमपी है उसके अंदर कुछ और नोट्स देखेंगे और टॉपिक बाय टॉपिक के इतने टॉपिक की है उसके ऊपर ही सीगेट की डेटा रिकवरी है, इतने टॉपिक की है इतने उसके ऊपर WD यानी कि वेस्टर्न डिजिटल का पूरा डेटा रिकवरी चल रहा है। उसी इसी तरह वन बाय वन एक एक करके हम सारे के सारे टॉपिक हम आपको बहुत अच्छी तरह दिखाने की पूरी कोशिश करेंगे। और इसके बाद जो हमारा तीसरा राउंड कभी ना ख़त्म होने वाला राउंड आएगा, उसका नाम है प्रैक्टिकल लाइव केस। ये दो आगे के दो राउंड अगर आपके क्लियर हो गए तो हंड्रेड परसेंट आपको तीसरे राउंड में बहुत अच्छा दिमाग दौड़ेगा, अच्छी तरह काम करोगे। क्योंकि देखो, अगर आपके पहले और दूसरा राउंड ही अच्छी तरह क्लियर नहीं होगा तो आपको तीसरे राउंड में केस किस तरह कौन से तरीके से सोल्व हो रहा है, किस वजह से वो कमांड अप्लाई कर रहे हैं, वो आपको दिमाग में नहीं बैठेगा, तो आपके लिए बहुत दिक्कत, बहुत परेशानी होगी। इसलिए आपने पहला राउंड अभी एक दो बार देखा है तो दो चार बार और देख लीजिए, उसी के आधार पर ही ये दूसरा राउंड होगा, जिसके अंदर हम वन बाय वन पूरा का पूरा टॉपिक देंगे। उसके बाद हम पूरा डेटा रिकवरी का एक step by step पूरी ट्री देंगे। तीसरा राउंड हम उस, उसके लेंगे, बाद में हम प्रैक्टिकल लाइफ टाइम करेंगे। ठीक है, तो बहुत अच्छी तरह मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने पहले के वीडियो देखे होंगे और दोबारा नहीं, अभी अगर नहीं देखा है तो दोबारा भी आप ज़रूर देख ले, दो चार बार देखे, दिमाग में से निकल जाता है। बार बार देखा करे, रेगुलर देखा करे। मैं भी खुद डेली तीन से साढ़े तीन चार घंटे का रीडिंग करता हूँ। सभी केसों को ध्यान में रखना बहुत मुश्किल रहता है, फिर भी हमारी तरफ से एक वर्ल्ड में पहला, मैं दावे के साथ कहता हूँ कि इतना परफेक्ट ट्रेनिंग का आयोजन आज तक किसी ने नहीं किया हुआ है। ठीक है, तो बहुत अच्छी तरह हमारी तरफ से पूरा कोशिश करेंगे सिखाने की, पर आप भी थोड़ा ध्यान देंगे तो बहुत अच्छी तरह आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आज हम हमारा दूसरा राउंड आज DFL का शुरू करते हैं। अभी हमारा MRT पूरा का पूरा पेंडिंग में है। DFL के बाद हम MRT शुरू करेंगे और बीच में रैपिड स्पायरल स्टेबलाइजर का भी एक पूरा का पूरा मैनुअल ले लेंगे, मैनुअल का वीडियो बनाएंगे। ठीक है, तो वन बाय वन हम आगे बढ़ेंगे। आज से हमारा Seagate important topics part one, important topics में भी हमने पाँच छः पार्ट अलग अलग किए हैं ताकि जिसके रिलेटेड जो है वो उसी के साथ जोड़ा गया, ताकि आपको सिंपली माइंड में बैठ सके। पहला राउंड हमने किसका लिया कि पूरा का पूरा जितना फीचर्स है सबके सब छोटे बड़े सब दिखाए। अब दोबारा हम शुरू करते हैं, उसमें से जो I M P I M P जिस जिस ग्रुप का है उसके आधार पर हम उसे अलग बनाएंगे, उसके आधार पर आपको बहुत समझ में आ जाएगा। इसके बाद हमारा होगा STEP BY STEP कि हम लाइव केस का STEP BY STEP स्टेप के पहले क्या चेक करना है, बाद में क्या चेक करना है, उसके बाद कौन सा स्टेप आगे बढ़ना है। मगर वो आगे वाला थर्ड राउंड जो हमारा STEP BY STEP का है उसके लिए आपके ये आगे के दोनों राउंड आपका हंड्रेड परसेंट क्लियर होना ज़रूरी है। अगर आपको ये आगे के दो राउंड में ही दिमाग में नहीं होगे तो तीसरे राउंड में आपको बार बार पीछे जाके देखना पड़ेगा। इसलिए बार बार देखे वीडियो को, इसीलिए देखने के लिए ही बनाया गया है और आपको सेल किया गया है। ठीक है, तो एक एक चीज़ का हम बारीकी से बहुत अच्छी तरह हमने देख देख कर पूरी कोशिश की है कि आपको अच्छी तरह समझाया जा सके। ठीक है, तो Seagate important topics part A, recognise Seagate ADD label. ठीक है, सीगेट ADD लेबल को पहचानने के लिए डोनर ADD, डोनर FIRMWARE और यहाँ तक कि डोनर PCB को फाइंड यानी कि ढूंढने में हेल्प मिलती है। तो ये हमारा सीगेट का स्टिकर है जिसके ऊपर हमारे इतनी इतनी प्रकार के अलग अलग इंफॉर्मेशन होती है। उसके आधार पर हम डोनर हेड्स और डोनर FIRMWARE ढूंढ सकते हैं, जिसके अंदर part number, serial number, firmware, model number, product in China, Russia जो जो भी हो, यानी कि प्रोडक्ट इन यानी कि मैन्युफैक्चर।
ठीक है, सीरियल नंबर के आधार पर हम जो भी हार्ड डिस्क का रोम होता है उसको अंदर जाकर ये सीरियल नंबर के साथ मैच करना होता है, ताकि हमें पक्का पता चले कि ये पीसीबी इसकी ही ओरिजिनल है। ठीक है, वो भी हम आगे दिखाएंगे। और सिंपल है, उसमें कुछ है नहीं, मैंने आगे के उसमें भी दिखाया था लास्ट में, वही चीज़ उसी तरह हमें मैच करना है। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं। यूज़र को model number, serial number, firmware version, site code, part number, manufacturing country आदि की चेक करने की ज़रूरत है। जब हम हेड रिप्लेसमेंट करने के लिए डोनर ढूंढते हैं तब ये सब चीज़ों को मैच करना ज़रूरी रहता है। ठीक है, तो स्टिकर पर इतनी इन्फॉर्मेशन को आपको एक बार दिमाग लगाकर चेक कर लेना है, ताकि आपको कभी भी हेड रिप्लेसमेंट के लिए डोनर ढूंढते हो तब आपको ये ख्याल में रहे। मोस्टली यूज़र रोम से आईडी इंफॉर्मेशन की चेकिंग कर सकते हैं, जैसे कि सीरियल नंबर और यूज़र ये तब कर सकते हैं रोम के सीरियल नंबर की कंपेयर लेबल से करने के लिए, ये देखने के लिए कि करंट पीसीबी ओरिजिनल है या नहीं। सीरियल नंबर को स्टिकर के मे से मैच करना है, यानी कि जो हमारा रोम का सीरियल नंबर होता है उसको हमें स्टिकर से मैच करना होता है, यानी कि जो हमारे हार्ड ड्राइव के पीछे जो स्टिकर लगा हुआ है उसके सीरियल नंबर और रोम के सीरियल नंबर मैच हमें करना पड़ता है। ठीक है, तो वो हम कैसे करेंगे वो भी एक बार हम देखने की कोशिश करते हैं। अभी मैंने W डी सॉरी सीगेट का टू टी बी का ड्राइव लगाया है, पर हर एक में रोम तो इसी तरह रीड होता है, उसको ही स्टिकर के साथ मैच करना होता है। तो मैं अभी सीगेट में चाहता हूँ जो मैंने लगाया हुआ है उसी में ही हम देखेंगे। एफ थ्री टी में मैं जाता हूँ, ऑटो गेट डिटेल्स, कभी कभी नहीं होता है तो एक दो बार दोबारा भी ट्राई करना पड़ता है। हमेशा सीगेट के अंदर, W डी के अंदर, ये तो हमेशा हमें नॉर्मल ही ये करना पड़ता है, तो उसमें कुछ दिमाग घुमाने की बात नहीं होती है। तो हमें वेट करना पड़े तो वेट कर लेना है, दोबारा ट्राई करना है, दो तीन बार ट्राई हर एक चीज़ का। पहले भी मैं बीच में आगे के वीडियो में भी बता चुका हूँ, यहाँ पर भी मैं बता रहा हूँ।
तो फिर से एक बार हम पावर ऑफ ऑन करते हैं, या एक बार क्लोज़ करना पड़े तो क्लोज़ भी करते हैं। तो ये इस, इस तरह ऐसा कोई भी प्रॉब्लम हो तो उससे तंग आने का नहीं है। दोबारा तीन बार चार बार जितनी बार भी ज़रूरत पड़े उतनी बार करना पड़ेगा। काफ़ी बार तो ऐसा भी होता है कि आपका ड्राइव रेडी हो, आपने कर दिया है, बाद में जब आप डेटा के लिए लगाते हो तब ड्राइव डिटेक्शन में नहीं आता है। तो इस, इस ऐसी छोटी छोटी प्रॉब्लम से तंग आओगे तो उस तरह के प्रॉब्लम पर तो अपना सर गुमरा जाएगा। तो इस तरह उसे डरने का नहीं है। हमें रोम में जाना है, रीड रोम, ठीक है। तो जहाँ कहीं भी हमारा फोल्डर होगा उसके अंदर जहाँ हमने डायरेक्टरी रखी होगी उसके अंदर हमें ओके करना है, ठीक है। पर पहला हमें क्या करना है, जो कॉम्पोर्ट ओपन नहीं था उसकी वजह से यह इश्यू आ रहा था, तो हमें पहले हमें कॉम्पोर्ट को ओपन करना पड़ेगा, बाद में पावर ऑफ पावर ऑन, ठीक है। एफ थ्री टी भी हमारा जनरेट हो चुका है। तो मैं एक बार यहाँ से एग्जिट होता हूँ, फिर से मैं एंटर होता हूँ, ठीक है। तो इस तरह का कभी भी इस तरह का कोई इश्यू आता है तो उससे घबराने का नहीं है, तंग नहीं होने का है, परेशान नहीं होने का है। बस एक बार मकसद हमेशा हमारा क्लियर होना चाहिए कि मैक्सिमम कोशिश करने का है, ठीक है। अब हम देखते हैं कंट्रोल जेड से एफ थ्री टी भी जनरेट हो चुका है। अब मैं रोम में जाता हूँ, रीड रोम करता हूँ, जहाँ कहीं भी हमारा ये डायरेक्टरी होगा उसका मैं लोकेशन सेट सेट करना करा हुआ है, वहाँ पर ये सेव होगा। उसके बाद by com read ROM without short, और हम यहाँ से thirty eight thousand four hundred baud rate से हम ये रीड कर सकते हैं।
तो तकरीबन पंद्रह परसेंट के अब रीड्रोम हो चुका है। कभी-कभी रीड्रोम फेल होता है तो भी हमें घबराने का, डरने का नहीं है। कभी-कभी काफ़ी स्टूडेंट का ऐसा होता है कि यहाँ से आईडी की डिटेल चली जाती है तो जैसे उसकी सांसें निकल गई, तो ऐसा नहीं, कभी डरने का नहीं है। एक बार नहीं है तो दोबारा ट्राई करने का है, तीसरी बार ट्राई करने का है और STEP BY STEP देखने का है। देखो दोस्तों, डेटा रिकवरी है STEP BY STEP, जो आपके पास ऑप्शन है वही दुनिया के पहले नंबर के डेटा रिकवरी करने वाले के पास ऑप्शंस अवेलेबल है। वो कोई अपने हाथों से पेंटिंग नहीं करता है किसी भी आ, किसी भी टॉपिक का। तो आपको डरने का नहीं है, बस इतना देखना है कि उसे थोड़ा एक्सपीरियंस है तो उसे डायरेक्ट आइडिया आ, आ, आ जाता है कि कौन सा टूल डायरेक्ट इस्तेमाल करना है। आप भी ध्यान से थोड़ा देखोगे तो आपको भी आ जाएगा, इसलिए डरने का नहीं है। कभी-कभी लोग ऐसा सोचते हैं, मेरे को ऐसा भी कॉल आता है कि सर दूसरे से वही चीज़ हुई, मेरे से नहीं हुई, पर शायद या तो वो कोई केस डिफरेंस तरह का हो सकता है या फिर तेरी कोई गलती हो सकती है। बाकी ये मशीन है, ये हार्डवेयर है, ये किसी के मौसे का मौसी का लड़का नहीं होता है, ना ही ये किसी का रिलेटिव होता है। जो बंदे ने वो जिस तरह वो, वो बंदे ने कमांड दिया उसी तरह आपने भी दिया होगा तो ये वर्क करता ही है। ठीक है दोस्तों, तो कभी भी घबराने का नहीं। मेरी एकेडमी में, मेरे इंस्टीट्यूट में हमेशा आपको कॉन्फिडेंस तो मिलेगा ही मिलेगा, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं नहीं लेने का है। आपको जो भी पॉसिबल है वो हेल्प भी हमारी तरफ से हम आपको करते ही रहेंगे। ठीक है, तो कभी घबराने का नहीं, कभी माइंड कभी माइंड को डीमोटिवेट नहीं करने का है। कोई ऐसा केस हो तो छोड़ देने का है। अगर तंग आ जाओगे तो कभी भी डेटा रिकवरी फील्ड में आप टिक नहीं पाओगे। मैंने अपने कोर्स कंटेंट और पूरी डिटेल वाले वीडियो में भी सबसे पहला टॉपिक ही ये रखा हुआ था कि अब तंग आ जाओगे, मेहनत करना छोड़ देने का तय किया तो डेटा रिकवरी में कभी भी टिक नहीं पाओगे, क्योंकि एक तो बहुत लेंदी है, एक एक चीज़ को याद रखना पड़ता है, अच्छी तरह से कैटेगराइज करना पड़ता है, उसके बाद अच्छी तरह से स्टेप ढूंढना पड़ता है और दूसरों की हेल्प भी लेनी पड़ती है। मैं खुद भी दूसरों की हेल्प लेता हूँ, तो ये हेल्प लेना कोई बुरी बात नहीं है, उससे हमें कोई छोटे नहीं हो जाते। ठीक है, हर एक बंदा डेटा रिकवरी फील्ड में सीख ही रहा है, तो हमें बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। अब हम मैं वो ओपन वर्क डायरेक्टरी में जाता हूँ।
जिसके अंदर रोम जो हमने अभी रीड किया, ये हमारा रोम ओपन हो चुका है, ठीक है। तो अब मेन हम देखते हैं, चलो यहाँ इसमें सीरियल नंबर तो डायरेक्ट कहीं दिख नहीं रहे हैं, दिखते हैं, चलो देखते हैं। नहीं, इसमें तो डायरेक्ट कोई सीरियल नंबर हमें देख दिखते नहीं है, तो हम अपने हार्ड डिस्क के स्टिकर के साथ इसका मैचिंग कैसे करें, ठीक है। तो मैंने आगे के वीडियो में भी मैंने बताया हुआ है, अच्छी तरह देखा होगा तो ज़रूर आपको समझ याद होगा, अगर नहीं याद है तो मैं यहाँ दोबारा दिखाता हूँ, ठीक है। रोम के अंदर जाना है, edit ROM, open file, open file के अंदर हमारा जहाँ कहीं भी रोम पड़ा हुआ है वो डायरेक्टरी हमें ढूंढनी पड़ेगी। तो पहले हमें यहाँ से अपनी वर्किंग डायरेक्टरी को कॉपी करना है, या फिर यहाँ से रोम उठाकर एक सिंपली बाहर में डेस्कटॉप पर अभी के लिए रख देता हूँ, ठीक है, जिसका नाम मैं टेस्ट रोम करके फोल्डर में मैं कॉपी करके रख देता हूँ, ताकि आपको सिंपली समझ में आ सके और हम वहाँ ढूंढने में भी हमें कोई इश्यू ना हो। तो ये ओपन फाइल, डेस्कटॉप और टेस्ट रोम, वहाँ से ही जो रोम की फाइल आपको दिखती है वो आपको ओपन करना है और वहाँ जाकर ओपन करने के बाद आपको आईडी पे क्लिक करना है, तब आपको ये सीरियल नंबर दिखेंगे। ये आपको अपनी हार्ड डिस्क के स्टिकर, यानी कि ये जो हार्ड डिस्क है उसी तरह आपकी जो हार्ड डिस्क है उसके सीरियल नंबर के साथ आपको मैच करने का है। अगर ये दोनों चेंज है तो, तो आपकी ओरिजिनल, आपकी पीसीबी ओरिजिनल नहीं है, किसी ने छेड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे किसी ने दूसरा रोम डालकर डाला हुआ है और पीसीबी वही की वही रखी हुई है, ठीक है। मगर आजकल जो लोग छेड़ते हैं वो ये मौका भी ज़्यादातर छोड़ते नहीं है। छेड़ने वाले है काफ़ी है जो छेड़ते हैं, तो क्योंकि वो दूसरा रोम डालने के बाद भी ये सीरियल नंबर सेम के सेम डाल देते हैं ताकि पता ही ना चले, क्योंकि हम अच्छी तरह जानते हैं कि जो चोर लोग होते हैं, जिसको उसके माँ बाप ने चोरी कर कर ही खाना सिखाया होता है, ऐसे लोगों ये भी ध्यान में रख के ही चोरी करते हैं, ठीक है। पर हमें कभी भी, मैं इस बात का आपको सजेस्ट नहीं करता हूँ कि कोई हार्ड डिस्क कोई कस्टमर कोटेशन पास ना करे तो उसकी हार्ड डिस्क बिगाड़ कर उसे वापस दी जाए, ठीक है। उसको ऐसे ही वापस दे दो, आप एक दो केस में कुछ मर जाने वाले नहीं हो। मगर आज की फील्ड में किसी को पता चला, साबित हो गया और काफ़ी तरह से साबित हो जाता है, ठीक है। तो साबित हो गया तो बाद में बेइज्जती करवाना, आजकल SOCIAL MEDIA के ज़माने के अंदर वीडियो वायरल करवाना अपना मार खाते हुए ये अच्छी बात नहीं है। जो आप मेरा कहने का मतलब आप अच्छी तरह समझ समझ रहे होगे वो मैं आपको मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। तो कभी भी इन शॉर्ट मैं यही कहना चाहता हूँ कि कभी भी किसी की हार्ड डिस्क के साथ छेड़खानी करने का नहीं है, वरना अगर होगा तो जिम्मेदारी तो आपकी ही है, मेरा तो कुछ है नहीं। मगर बदनामी एक बार पूरा नाम बनाने में दो साल लगे हैं, नाम बिगड़ने में सिर्फ एक केस लग सकता है और वीडियो वायरल होता है वो अलग। मेरे पास भी ऐसे वीडियो आते रहते हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि कोई मेरा स्टूडेंट ही इस तरह के वीडियो में शामिल हो, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। और ये इसी के साथ आपको समझ में आ चुका होगा कि किस तरह हमें रोम को रीड करके स्टिकर के साथ मैच करके ये तय करना है कि हार्ड डिस्क को हार्ड डिस्क की पीसीबी ओरिजिनल है या नहीं है। एक ही मॉडल नंबर या एक एक ही मॉडल नंबर या एक ही ऑथर्स आईडी की इंफॉर्मेशन का मतलब ये नहीं है कि HDD inside physical head structure same है। यूज़र को स्पेशल फर्मवेयर रिपेयर प्रोग्राम द्वारा अधिक चेक करने की ज़रूरत है। यानी कि सेम मॉडल नंबर हो तो उसका मतलब ये नहीं है कि इसके अंदर इसका हेड स्ट्रक्चर भी सेम होगा, उतने ही हेड होंगे। हेड के लिए हमें काफ़ी सारे पैरामीटर्स मैच करने होते हैं, ठीक है। तो ये जो नोटि नोटिफिकेशन है ये हेड रिप्लेसमेंट के लिए है। इसके लिए आपको प्रीएम्प भी मैच करना होता है, कंपनी कोड भी मैच करना होता है। इसलिए कभी ये इसीलिए दोहराया गया है कि सिर्फ मॉडल नंबर के आधार पर same to same head structure होगा ऐसा मान लेना अच्छी बात नहीं है, वो वो सच्ची बात नहीं है। उसके जो भी पैरामीटर्स रहते हैं वो सब हमें मैच करना होता है, ठीक है। वहाँ से हम आगे बढ़ते हैं। हमारा topic number two, Seagate HDD working modes, ठीक है। तो सीगेट दो मोड्स के अंदर वर्क करता है, जो मैं आगे के वीडियो में भी बताया हूँ, इसमें और भी डीपली थोड़ा बताऊंगा। एटीए मोड और कॉम मोड दोनों के बीच में डिफरेंस, हमें वर्किंग डिफरेंस क्या है वो हमें देखना है। बाकी वो किसने बनाया, किसने उसको डेवलप किया, किसको रंगीन बनाया, उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है। हमारी एकेडमी क्या शॉर्ट एक मेन ही वही चीज़ है कि जो वो काम का है उस पर बहुत और ज़्यादा मेहनत करो। जो बेकार है, जिसका कोई काम नहीं है, कहीं भी कुछ काम आने वाला है, उसके पीछे किताबें ढूंढ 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 कर वक्त बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं है। इसकी बजाय ये वो काम की चीज़ें भी इतने काफ़ी लेंदी है, तो बेकार की चीज़ों के पीछे पड़ोगे तो ऐसे भी कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर दो मोड होते हैं, एक एटीए मोड, एक कॉम मोड। कॉम मोड यानी कि जो हम केबल लगाकर जो हम वर्क करते हैं उसे हम कॉम मोड कर कहते हैं। बिना बिना कॉम मोड से वर्क करते हैं जिसको हम एटीए मोड कहते हैं, जिसे कि हम इस तरह से हमें जो ये पहले हमारा पावर केबल होता है, दूसरा साटा और सीगेट में तीसरा जो ये टर्मिनल होता है, ये टर्मिनल लगाकर जो हम कॉम मोड में वर्क करते हैं उसको हम कॉम टर्मिनल मोड कहते हैं, और जो नहीं लगता है उसको हम एटीए मोड कहते हैं, जिसके अंदर हम ये कॉम मोड ओपन नहीं करते हैं वो एटीए, जिसके अंदर ये ओपन करते हैं वो हमारा com mode. In short simply उसके लिए ये इस तरह का कॉम कनेक्टर्स आते हैं जो हर एक कंपनी में आपके देखे होंगे, थोड़े थोड़े सभी की डिज़ाइन थोड़ी थोड़ी अलग होती है, मगर उसका सभी का वर्क एक ही होता है। ये एमआरटी का कॉम टर्मिनल से सीगेट का भी आता है, अलग तरह से आप केबल भी लगा सकते हो, सभी एक ही काम करता है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, उसकी कोई स्पेशलिटी नहीं है कि इसमें इतना ये चाहिए ही चाहिए। हर एक का थोड़ा ज़्यादा स्पीड में अप माइनस होता रहता है, मगर सबका वर्किंग एक ही है। ठीक है, तो उसे इस तरह लगाया जाता है कि पहले पावर, बाद में साटा और लास्ट में हमारा ये रहता है टर्मिनल। ठीक है, तो ये टर्मिनल से इसे इस तरह लगाते हैं और इसकी दूसरी भी इमेज है। और ये हमारा जो एडीडी डोनर करके साइट है उससे ख़रीदा हुआ केबल वाला है, तो उसको इस तरह लगाया जाता है। ठीक है, ये सीगेट का है, ये W डी का है, ये W D three point five का है, ये सैमसंग का है। तो सैमसंग में इस तरह रहता है, पहले येलो पिन होती है, इसमें पहले येलो होती है, इसमें सिर्फ दो ही पिन लगती है, इसको सीगेट के अंदर सैमसंग के अंदर चारों पिन लगती है। ठीक है, इसके अंदर पहले येलो आता है, इसके अंदर पहले ऑरेंज आता है। ठीक है, तो ये केबल अगर आप इस्तेमाल करते हो तो इसके लिए है, बाकी तो हर एक कंपनी का अलग अलग रहता है, तो उसके मुताबिक उसने अलग अलग बनाए हुए हैं। तो उसमें से जो कंपनी वाइज ही रहता है उसमें तो कुछ देखने की चीज़ नहीं है, वो तो अलग अलग ही होगा। तो सीगेट का डायरेक्ट सीगेट में लग जाएगा, W डी का W डी में, तोशिबा का तोशिबा में, इनका इन शॉर्ट जिसका होगा वो अलग अलग ही होता है। पर ये जो केबल है इसमें ऑल इन वन है, इसलिए ये थोड़ा हमें ध्यान रख के करना पड़ता है कि सैमसंग में येलो पे येलो पहले लगाना पड़ता है, इसमें सिर्फ दो ही आता है W डी में, तो उसमें ये करना होता है। उसके आधार पर आपको इस तरह सेट करके वर्क करना होता है। ठीक है, तो ये ऑल इन वन केबल होता है, इसके लिए ये थोड़ा देखने की बात है। बाकी तो M R T D F L के साथ पी सी थ्री थाउजेंड के साथ आते हैं, वो तो कंपनी वाइज अलग अलग ही होते हैं, तो उसमें कुछ ये देखने की ज़रूरत रहती नहीं है, तो वो तो डायरेक्ट ही इसी तरह उसका कंपनी का अलग ही होगा। जैसे कि ये तोशिबा है, ये सीगेट है, तो उसका अलग ही है, तो उसमें देखने की कोई चीज़ ज़रूरत रहती ही नहीं है, तो वो ऐसे ही अच्छी तरह ही लगेंगे। और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ उसको चिपका देना है। जो ये फोर पिन वाला होता है उसको इस तरह लगा देना है, और कुछ उसमें रिकॉर्ड रॉकेट साइंस, कोई प्रोग्रामिंग, कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का चीज़ें नहीं है, सिर्फ मैन्युअली छोटा बच्चा भी लगा सकता है, तो आप भी लगा सकोगे। ठीक है, तो दो मोड होते हैं, ATA mode and COM terminal mode. ATA mode HDD को रेडी करने की ज़रूरत है और फिर प्रोग्राम ATA mode ATA mode के तहत वर्क करता है। एचडीडी वेरी फास्टर से वर्क करता है, यानी कि एटीए मोड में हार्ड ड्राइव का कोई भी कमांड फास्ट वर्क करेगा, पर ज़्यादातर केस के अंदर हमें कॉम टर्मिनल्स में ही वर्क करना होता है। तो फास्ट तो है जिसके अंदर चलता है, डायरेक्ट सिंपल चालू हार्ड ड्राइव है तो उसमें हम एटीए में वर्क कर सकते हैं। बाकी बिजी रहने वाली थोड़ी एबनॉर्मल हार्ड ड्राइव है तो हमें कॉम टर्मिनल्स में ही वर्क करना पड़ेगा। ठीक है, तो हमें एटीए और कॉम मोड का तो आगे भी देखा है, इसमें भी पता है, फिर भी मैं एक बार इसमें दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो मैंने हार्ड ड्राइव को पावर किया, अंदर इंटरफेस में गया, ठीक है, तो मैं रोम को ही रीड करने की कोशिश करता हूँ। जहाँ कहीं भी हमने डायरेक्टरी सेट करके रखी होगी वहीं पर होगा। ठीक है, तो ये हमारा एटीए मोड, यानी कि हमने कॉम शुरू नहीं किया है ऐसा मोड। ओके, रीड रोम हो गया। तो कुछ बार हो जाता है, जो जनरली सिंपली इतना याद रखना है, कभी भी एटीए और कॉम मोड के अंदर डीआरडी डीएससी रेडी है, ड्राइव अच्छी तरह स्पिन कर रही है, ये सब कुछ रेडी है, तो एटीए मोड काम करेगा। थोड़ा सा भी कहीं भी प्रॉब्लम है तो एटीए मोड काम नहीं करेगा। ठीक है, जिसमें एटीए मोड वर्क करता है तो हमें कर लेने का है, नहीं करता है तो कॉम टर्मिनल्स तो हमारे पास है ही, पर हमें पहला ऑप्शन एटीए ट्राई करने का है, हो जाता है तो ठीक है, वरना कॉम टर्मिनल्स में ही काम करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं अब आगे बढ़ता हूँ। कॉम मोड सभी सीगेट हार्ड ड्राइव्स के लिए यूज़र को कॉम केबल्स को सही कॉम कनेक्टर से जोड़ना होगा और कॉम टर्मिनल्स को वर्किंग करना होगा, और फिर यूज़र सीगेट एचडीडी फर्मवेयर की रिपेयर जारी रख सकते हैं। यानी कि सबसे पहली बात क्या है कि कॉम कनेक्टर को अच्छी तरह कनेक्ट करना होगा। अब देखो काफ़ी बार क्या होता है दोस्तों कि हमारा ये जो कॉम कनेक्टर है, इसे हम कॉम कनेक्टर बोलते हैं, ठीक है, तो ये कॉम कनेक्टर को अच्छी तरह लगाया ही यूज़र ने नहीं होता है। बाद में क्या होता है कि कॉम काम नहीं कर रहा है, एफ थ्री टी जनरेट नहीं हो पा रहा है, तो ये नहीं होना चाहिए। पहली चीज़ तो ये कि कॉम टर्मिनल्स अच्छी तरह लगा हुआ होना चाहिए। अगर कनेक्शन ही अच्छा नहीं दे नहीं जुड़ा होगा तो आप अच्छा रिस्पॉन्स मिलने की कोशिश करोगे, कोई भी कमांड लगाओ अप्लाई करोगे तो वो वर्क नहीं करेगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ हमें ये करना है कि अच्छी तरह कोई भी केबल कोई भी कनेक्टर लगाते हैं तो श्योर रहना, वो श्योर होने चाहिए हम कि कनेक्ट कनेक्टर लगाने में, कनेक्शन लगाने में हमारा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। काफ़ी बार हमारा क्या होता है कि जो हार्ड डिस्क कार्ड के तीन के पोर्ट होते हैं, तीनों के अलग अलग साटा होते हैं, वन टू थ्री। तो अब हम मेरे खुद से भी काफ़ी बार कैसा हो जाता है कि मैं पावर केबल लगाता हूँ साटा वन का और साटा केबल साटा केबल लगाता हूँ पोर्ट टू का। बाद में मैं उम्मीद रखता हूँ कि मेरी हार्ड डिस्क पावर में आए तो कैसे आएगी, नहीं आती है, क्योंकि दोनों का अलग अलग होता है, हमने सही तरह कनेक्शन ही नहीं दिया है तो वो वर्क नहीं करेगा। तो ये हमेशा एक चीज़ जो भी वर्क करे हम श्योर होने चाहिए, ताकि आगे का कमांड फेल हो तो हमें पता होना चाहिए कि नहीं वहाँ पर भी मुझे डाउट है, इसलिए कुछ डाउट नहीं होना चाहिए। जो भी वर्क करे जितना भी हो सके क्लियर करे, ठीक है। तो कॉम टर्मिनल को वर्किंग करना होगा, फिर यूजर सीगेट एडीडी FIRMWARE की रिपेयर जारी कर सकते हैं, यानी कि कॉम टर्मिनल्स को हमें वर्किंग करना होगा, ठीक है। तो पावर ऑफ किया था, पावर ऑन करता हूँ, मैंने टर्मिनल्स तो ऑलरेडी लगाया हुआ है और एफ थ्री टी जनरेट हो चुका है, यानी कि अब हमारा टर्मिनल्स वर्किंग हो चुका है। ये एफ थ्री टी आना चाहिए। ये एफ थ्री टी आने के लिए हमें क्या करना है, सिंपली कंट्रोल जेड प्रेस करना होता है, ठीक है। हमें एफ थ्री टी जनरेट करने के लिए कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करना है ताकि एफ थ्री टी जनरेट हो जाएगा। कभी कभी क्या होता है कि थोड़ी देर हम चालू बंद करते हैं तो अपने आप फिर से एफ थ्री टी जनरेट होना बंद हो जाता है, तो उस कंडीशन के हमें फिर से कंडीशन में हमें फिर से एक बार पावर ऑफ पावर ऑन करना है, जिससे वो हो जाएगा, ठीक है। कॉम केबल्स के लिए यूज़र को double thread thread COM cables plus super COM terminals adapted suite प्राप्त करने का सजेशन दिया जाता है, जो रिपेयर वर्क के लिए बहुत ही यूजफुल है। अगर आपका बजट है और आप एक्स्ट्रा खर्चा करना चाहते हैं तो ये सुपर बोर्ड कनेक्टर्स आपको परचेस करना चाहिए। मैंने अब तक किया हुआ नहीं है, मेरे तो ऐसे ही चलता है, ठीक है। चाहे एडीडी बिजी हो या रेडी, एचडीडी कॉम मोड के तहत वर्क कर सकता है, लेकिन जब एचडीडी बिजी होता है तो एचडीडी केवल कॉम मोड के तहत वर्क करता है। यानी कि चाहे यानी कि अगर एचडीडी बिजी नहीं है तो आप कॉम एटीए मोड में भी वर्क कर सकते हो, मगर एचडीडी बिजी होता है तो एचडीडी केवल कॉम मोड के अंदर वर्क कर सकता है। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया कि कोई भी छोटा सा इश्यू होगा तो एटीए का मोड नहीं चलेगा, आपको कॉम टर्मिनेट कॉम मोड ही कॉम मोड में ही काम करना पड़ेगा। सीगेट एचडीडी FIRMWARE की रिपेयर के लिए कॉम टर्मिनल्स बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मस्ट FIRMWARE रिपेयर कमांड और फंक्शंस को कॉम टर्मिनल्स द्वारा एग्जीक्यूट किया जाना चाहिए और इसीलिए पेशेंट सीगेट एचडीडीज की FIRMWARE फेलियर्स को फिक्स करने के लिए यूज़र को कॉम टर्मिनल्स में एंटर करना होगा, टी या एफ थ्री टी दर्ज करना होगा। यानी कि कंट्रोल जेड आप प्रेस करोगे तो आपको एफ थ्री टी दिखना चाहिए, ठीक है, वरना हमें शॉर्ट वगैरह करना पड़ेगा और जैसा कोई लाइव केस आएगा तो मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। मोस्टली सीगेट के अंदर बिजी बिजी होता है फिर भी हम वर्क कर सकते हैं, जबकि W में उसको पहले फिक्स करना होता है। इसमें मेन इंपॉर्टेंट एफ थ्री टी आए या ना आना वो सबसे मेन पॉइंट होता है, ठीक है। तो एफ थ्री टी हमें दिखना चाहिए, नहीं दिखता है तो दो बार एक दो बार पावर ऑफ पावर ऑन करके भी ट्राई करना है, फिर भी नहीं दिखता है तो आपको पीसीबी भी चेंज करना पड़ सकता है या फिर शॉर्टिंग भी करना पड़ सकता है, ठीक है। तो वो ज़रूरत होने पर, ज़रूरत पड़ने पर मैं सब कुछ बताऊंगा, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। पर जो भी सिखाऊँ, जो भी वीडियो देखो, अच्छी तरह देखो, वही मेरा हमेशा सजेशन है। तीसरे टॉपिक के अंदर हम आगे बढ़ते हैं। Recognise Seagate HDD series and family. Seagate HDD has the following categories, यानी कि सीगेट दो कैटेगरी का होता है। टी ड्राइव्स यानी कि सीगेट ओल्ड एचडीडी जैसे बाराकोडा seven two seven two double zero point eight nine ten ये ओल्ड सीरीज है और टेन के आगे से न्यू सीरीज है, तो वो फीमेल वो उसकी कैटेगरीज के वाइज हमें अलग वर्क थोड़ा सा करना होता है, बाकी कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। कॉम टर्मिनल्स में कंट्रोल प्लस एल द्वारा यूज़र फैमिली के नेम, FIRMWARE, वर्जन आदि के बारे में जान सकते हैं। कंट्रोल एल, ठीक है, क्या कंट्रोल एल से हम फैमिली वगैरह चेक कर सकते हैं।
ठीक है, तो कंट्रोल एल से हम फैमिली प्रीएम्प वगैरह नाम भी सब डिटेल उसकी जान सकते हैं। क्या है कंट्रोल एल, तो चलो हम भी कंट्रोल एल प्रेस करते हैं। पावर ऑफ, पावर ऑन, पहले कंट्रोल जेड प्रेस करना है, बाद में कंट्रोल एल। जैसे ही कंट्रोल एल खास करके ध्यान रखिए, कंट्रोल स्मॉल एल, ठीक है, कंट्रोल कैपिटल एल से डिटेल नहीं दिखेगी। ठीक है, तो ये फैमिली एफ एट है, इसके वो उसका फैमिली कोड होता है। ठीक है, तो ये पूरी की पूरी डिटेल हमें यहाँ से दिखेगी। ठीक है, गैलेक्सी टू डी वगैरह जो भी इंफॉर्मेशन है वो पूरी की पूरी यहाँ से दिखेगी। ये हमारी ग्रेंडा फैमिली है। ठीक है, तो ये ग्रेंडा है, ये फैमिली आईडी है, उसका उसका फैमिली आईडी है फिफ्टी एट। ठीक है, तो उसमें से हम सारी इंफॉर्मेशन कंट्रोल एल प्रेस करके देख सकते हैं। ये हमारे प्रीएम्प टाइप है सी बी ज़ीरो सिक्स, यानी कि इन शॉर्ट सभी की सभी इंफॉर्मेशन आपको मोस्ट ऑफ इंफॉर्मेशन यहाँ से दिख जाएगी। ये हमारे पीसीबी के सीरियल नंबर है। कंट्रोल एल हमें याद रखना है, इसलिए मैं नोट पेज में भी इसके नोट्स बनाता जा रहा हूँ। Control Z F three T generate करने के लिए, control L family preamp all details देखने के लिए। वहाँ से आगे हम कंट्रोल एल के ही इंफॉर्मेशन जैसे कि फारो फैमिली जो भी होगी वो फैमिली आपको दिखाएगी। यूज़र ऊपर दिए गए पिक्चर से फैमिलीज़ का नाम, फैमिलीज़ की आईडी, प्रीएम्प टाइप और अधिक आईडी इंफॉर्मेशन पा सकते हैं। और इसीलिए F three T control plus L बहुत ही control plus small L very ही यूजफुल कमांड है, तो इसे हमें कभी भी भूलना नहीं है। ठीक है, तो दो हमारे इस वीडियोस के आईएमपी कमांड्स हमने देखे। अब हम तीसरा टॉपिक पे आते हैं, recognise Seagate ADD baud rate COM data transfer speed, यानी कि डेटा ट्रांसफर स्पीड कॉम के ब्रॉड रेट के आधार पर फिक्स होती है, यानी कि थोड़ी ज़्यादा अप डाउन होती है, मगर कुछ बॉड रेट कुछ में ही सपोर्ट करते हैं, सभी में सपोर्ट नहीं करते हैं। तो जनरल हमारी ओल्ड ड्राइव्स जो है उसके लिए 9600 ब्रॉड रेट अच्छा है। अब ये ब्रॉड रेट हमें कहाँ से लेना होता है, तो यहाँ से जो हम कॉम टर्मिनल्स होता है उसके नीचे ये ब्रॉड रेट होता है। ठीक है, तो वहाँ से हमें यहाँ यह बॉड रेट से हमें baud rate change up down वगैरह सब करना होता है।
तो हमें बेस्ट ब्रॉड रेट हमारे लिए thirty eight eight thousand four hundred सबसे बढ़िया वर्किंग लगभग सारे के सारे हार्ड ड्राइव्स के अंदर ये वर्क करता है। प्लीज़ नोट हियर, जब यूज़र जो हम यहाँ से ब्रॉड रेट सेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। जब यूज़र रोम को रीड राइट करने जा रहे हैं तो कॉम मोड द्वारा एस वाई एस फाइल्स जैसे FIRMWARE रीड राइट यूज़र को हायर स्पीड के लिए हायर ब्रॉड रेट का सिलेक्ट करने की ज़रूरत होती है। मोस्टली हम four lakh sixty thousand eight hundred का यूज़ कर सकते हैं, जो मोस्ट सीगेट ड्राइव्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रूप से वर्क करता है और यूज़र एक ट्राई के लिए उधर हायर सिलेक्ट कर सकते हैं। यानी कि सब सबसे पहले हमें हायर भी ट्राई कर सकते हैं, अगर वो फेल होता है तो हमें आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से डाउन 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 में होते जाना है। पर ये लास्ट में ये thirty eight thousand four hundred तो सब में सपोर्ट करता ही है। ये four lakh sixty thousand eight eight hundred भी मोस्ट ऑफ हार्ड ड्राइव के अंदर सपोर्ट में रहता है। तो हमें पहले ये ट्राई करना है, बाद में ये ये दोनों बहुत ही यूजफुल, मैं भी रेगुलर हंड्रेड परसेंट इसको ही यूज में लेता हूँ और बहुत ही सिंपल है, कुछ बहुत ही वर्किंग है। तो ये दोनों में से हमें एक को ज़्यादातर लेना होता है, उससे आधार उसके आगे भी होता है वर्किंग करता है तो हमें वो सिलेक्ट करना है, ठीक है। पर पहले हाईएस्ट वाला करना है, बाद में लो वाला, पर लास्ट में वरना ये दोनों तो वर्क में आएंगे ही आएंगे। उसके आगे में हमारा चौथा टॉपिक है set H D D setup working directory, यानी कि हमारा मॉड्यूल्स जो भी ROM ROM firmware modules S Y S जो भी हो वो कहाँ पर हमें स्टोर करना है, उसके लिए हमें क्या करना है उसका एक सिंपल ही स्टेप है। तो जब कभी भी हम सीगेट या W डी किसी में जाते हैं, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस डिफरेंस जगह पर ये ऑप्शंस रखा है। तो हम सीगेट की बात कर रहे हैं तो सीगेट का ही देखेंगे। हमारा साटा टू में हार्ड ड्राइव टू टी बी का लगा हुआ है, तो हमें यहाँ से आगे जाना है। एफ थ्री टी में इंटरफेस में जाता हूँ और यहाँ से हमें वर्किंग डायरेक्टरी सेट करनी होती है। वर्किंग डायरेक्टरी यानी कि क्या, कि जिसके अंदर हमारा जो भी FIRMWARE हो वो वहाँ पर सेव हो, ऐसा लोकेशन। जैसे कि मैं मेरी वर्किंग डायरेक्टरी बनाना चाहता हूँ यहाँ डी ड्राइव के अंदर टेस्ट सीगेट करके, ठीक है। तो ये टेस्ट सीगेट को मैं अपनी वर्किंग डायरेक्टरी बनाना चाहता हूँ, तो आपको यहाँ से टेस्ट सीगेट वाला फोल्डर चूज करना है। तो अब आपका जो भी रोम वगैरह आएगा, जो भी होगा वो आपका सीधा वहाँ पर ही होगा।
जब कभी भी आप रोम मॉड्यूल्स वगैरह कुछ भी छेड़छाड़ी करोगे तो आपका जो भी होगा वो वो डायरेक्ट वहीं पर ही सेव होगा। मैं अभी एक बार एग्जिट देकर इंटर से अंदर जाता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह सभी डिटेल दिखे। मैं रोम रीड करूँगा या कुछ भी करूँगा तो सीधा वो हमने जो वर्किंग डायरेक्टरी सेट किया हुआ है वहीं पर ही होगा। तो चलो मैं अभी ये चार लाख साठ हज़ार वाला ब्रॉड रेट मैंने चेंज किया। अब मैं रोम को फिर से एक बार रीड करता हूँ। कहाँ पर करना है? टेस्ट सीगेट के अंदर। देखा आपने, अपने आप वो ले लिया बाय कॉम, या फिर पहले मैं बाय एटी ए ट्राई करता हूँ। Read ROM okay, open working directory, यानी कि यहाँ से सीधा वर्किंग डायरेक्टरी का फोल्डर दिखाएगा। रोम यस, रोम रीड हो चुका है। ठीक है, तो जो भी डायरेक्टरी होगी उसके डायरेक्टरी आपने सेट की होगी वहाँ पर वो उसका फोल्डर बनाएगा। वो अपने अपने आप बाद में वो ये ग्रेंडा फैमिली है तो ग्रेंडा का फोल्डर वो अपने आप बना लेता है। अगर कोई दूसरा फैमिली है तो उसका भी वो फोल्डर अपने आप बना लेगा, उसके अंदर ही वो सेव होता जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा था सेटअप वर्किंग डायरेक्टरी का टॉपिक। अब मैं उससे आगे बढ़ता हूँ। Confirm the HDD status by status register. कुछ केस के अंदर हम उसमें इसके आधार पर अंदाज़ा लगा सकते हैं। ठीक है, पेशेंट को सीगेट एचडीडी पर पावर देने से पहले यूज़र को कॉम विंडो पर जाने और नीचे के रूप में कॉम पोर्ट ओपन करने की ज़रूरत होती है। यानी कि हमें यहाँ से कॉम पोर्ट ओपन करने की ज़रूरत, यानी कि चालू करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो हमें कॉम में वर्क करना है तो कॉम पोर्ट तो यूज़ करना ही पड़ेगा। आगे एचडीडी पर पावर लाइट को क्लिक करें और कॉम टर्मिनल्स मैसेज की चेक करें और फिर कंट्रोल जेड दबाए और देखें कि क्या यूज़र एफ थ्री टी दर्ज कर सकते हैं, यानी कि एफ थ्री टी दर्ज होता है, जनरेट होता है या नहीं, वो कंट्रोल जेड प्रेस करके हमें देखना है, जो हमने ने यहाँ अलग से इसका नोट फाइल में बनाया भी हुआ है। ठीक है, तो वो कंट्रोल जेड प्रेस करके देखना है। कॉम टर्मिनल्स मैसेज द्वारा यूज़र मोस्टली एचडीडी के फेलियर्स टाइप्स का पता लगा सकते हैं, यानी कि वो कौन सी टाइप की फेलियर्स है उसको हम देख सकते हैं।
आगे यूजर्स लॉग्स विंडो में जा जा सकते हैं और वहां मैसेज रीड कर सकते हैं और स्टेटस रजिस्टर देख सकते हैं। कॉम टर्मिनल्स मैसेज द्वारा यूजर मोस्टली एचडीडी के फेलियर्स टाइप का पता लगा सकते हैं। ये चेक करते चेक करते ही चेक बहुत ही इम्पोर्टेंट है, यानी कि कॉम टर्मिनल्स के मैसेज जो भी हो हमें चेक करते रहना है। अगर कोई एरर एरर वगैरह आती है तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो वो तो हम देखते ही है और सिंपल है। लॉग्स में और कॉम में दोनों में ही हमें उसका देखता रह, देखते रहना है, कोई एरर आता है तो ठीक है। आगे यूज़र लॉग्स विंडो में जा सकते हैं और वहाँ मैसेज रीड कर सकते हैं और स्टेटस रजिस्टर देख सकते हैं। यानी कि जो हमारा यहाँ जो नीचे का जो ये लाइट वगैरह है वो हमारा स्टेटस बार है, उसके अंदर कहीं कोई रीड एरर आती है तो हम ये स्टेटस के आधार लाइट के अंदर के आधार पर हम एक प्रकार से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, रेडी स्टेटस का अर्थ है कि यूज़र फर्मवेयर डायग्नोसिस और रिपेयर के लिए प्रोग्राम में एंटर कर सकते हैं और लॉग्स विंडो के भीतर यूज़र नीचे दिए गए मैसेज डिस्प्ले करता है। यानी कि डीआरडी डीएससी रेडी है तो आपका जनरली सर्चिंग कंप्लीट होगा और मैसेज डिस्प्ले करेगा ये सर्चिंग कंप्लीट वाला जो जो अभी हमारी हार्ड ड्राइव लगाई है उसमें भी करता है। ठीक है, फिर भी मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। Power on, power off, power on. ठीक है, तो हमारे ये डीआरडी डीएससी दिखाता है, तो ये सर्चिंग कंप्लीट हो जाएगा। बिजी स्टेटस, अगर बिजी दिखाता है आपकी लाइट, अगर अगर यहाँ पर बिजी आता है तो उसमें if Seagate HDD busy है तो यूज़र को प्रोग, प्रोग्राम में एंटर करने और प्रॉपर रिपेयर के लिए स्टेप को डिसाइड करने के लिए आगे डायग्नोसिस करने की ज़रूरत है, यानी कि उसके आधार पर हमें कमांड देना है। और दूसरी जो भी लाइट्स है वो क्या क्या इंडिकेट करती है उसके आधार पर हमें करना होता है। पर ये ज़्यादातर बिजी में ही हमें वर्क करना होता है और कभी कभी हेड का इश्यू होता है तो एरर वाला बटन भी आता है, पर जैसा ज़रूरत पड़ेगी मैं आपको बताता जाऊंगा। बिजी का मतलब है ड्राइव बिजी, डीआरडी का मतलब है drive ready to accept command, drive read, DWF drive write fault, DSC device seek complete, DRQ exchange data with host, C R R obsolete, I D X device read obsolete, error the last command was a error, power constant power identification. ऐसे ही एरर रजिस्टर का भी ये है। Bad luck indicator, U N C uncorrupted read read error, ये दोनों अभी खाली रखे गए हुए हैं, not used, I N F sector I D not error, यानी कि हम जिस तरह की लाइट यहाँ पर होती है उसके आधार पर हम एक प्रकार का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसके पीछे कुछ फिक्स पैरामीटर नहीं है कि ये लाइट के ये प्रॉब्लम होगा तो ये लाइट ग्रीन होगी या ये लाइट रेड होगी, ठीक है। तो कभी-कभी हम इसके अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ये हमारे बेसिक टॉपिक्स जो आईएमपी थे, ये सभी आईएमपी है, कोई भी एक भी चीज़ छूटनी नहीं चाहिए, कभी भी कभी भी यूज़ आ सकती है। अगर ये बेस क्लियर नहीं होगा तो आप आगे नहीं बढ़ सकोगे। पहले मैंने जो कमांड दिखा है वही रिपीट है, पर एक एक चीज़ अलग अलग करके मैंने दिया हुआ है। देखो दोस्तों, ऐसे देखा जाए तो आपको कोर्स करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, सभी चीज़ गूगल में पड़ा हुआ है। पर बखेड़ा क्या है कि वहाँ पूरी दुनिया का पड़ा है, पड़ा हुआ है, उसमें से आपका काम का कौन सी चीज़ है वो अलग करने के ही तो हम पैसे लेते हैं। समझ गए मेरी बात को? तो अगर आप ये अलग अलग करने से ये मेहनत नहीं करोगे, ये नहीं देखोगे, तो आपको इसमें कुछ आने वाला आगे नहीं है। ये हमारा बेसिक फर्स्ट आईएमपी टॉपिक है, इसमें कुछ बेसिक नॉन इम्पोर्टेंट है ही नहीं, ठीक है। कुछ नॉन इम्पोर्टेंट था वो आगे मैं निकाल दिया है, आगे के जो वीडियोस थे उसमें से उसमें से जो आगे के वीडियो में से जो important importance useful regular use, कभी कभी यूज़, थोड़ा सा यूज़, छोटा सा यूज़, जो भी यूज़ है वो हमने कवर कर लिए हैं। और वन बाय वन ऐसे ही हम सभी वीडियो आगे के टॉपिक पर भी बनाएंगे। तो ये था हमारा Seagate firmware importance topics part one. उसके बाद पार्ट बी आएगा। ये पार्ट ए था, part B, part C, part E, part D, part F, और भी ज़रूरत पड़े तो आगे बढ़ाएंगे भी, क्योंकि ये मैं इसमें नया नया कुछ कुछ सॉल्यूशन के आधार पर नया टॉपिक बनता है तो वो भी हम बनाएंगे। छोटा जिसका कुछ लिमिट नहीं रहती है, जितना आता जाएगा आगे आगे बढ़ाते जाएंगे। इसीलिए ही हमने कोर्स कंटेंट सेटअप ही इस तरह के है कि कभी ख़त्म ही नहीं होता है। जैसा नया आएगा तो फिर से नया देंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि यह firmware important round two topic part A आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं आया है तो दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार वीडियो फिर से देखें, फिर भी कुछ क्वेश्चन क्वेरी है तो आप WhatsApp पर हमारा कॉन्टैक्ट अपने टाइम लिमिट के अंदर कर सकते हैं, ठीक है। थैंक यू, फिर से एक बार thank you very much for purchase और data recovery video course. Thank you very much.